नमस्कार, Jeet IAS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे राजनीति विज्ञान का जो सिलेबस है, यूकेपीएससी जो लेक्चरर का फॉर्म आने वाला है, या ये कहें कि जो लेक्चरर की वैकेंसी आने वाली है, उसके अंतर्गत आपका जो POLITICAL SCIENCE का सिलेबस है मेंस के लिए, तो आज हम उसके बारे में चर्चा करेंगे, उसके बारे में बात करेंगे। सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने जो पिछला वीडियो था उसमें बात की थी कि किस प्रकार का सिलेबस है और किस प्रकार से आपको उसमें स्ट्रेटेजी बनानी है, किस प्रकार से आप अपनी रणनीति बनाएँगे, क्योंकि पहले आपका स्क्रीनिंग होगा और स्क्रीनिंग के बाद आपका मेंस का एग्जाम होगा, तो उसके बारे में हम पिछले वीडियो में चर्चा कर चुके थे। आज हम बात करेंगे आपका जो इसमें सिलेबस है उसके अंतर्गत आपका जो अलग-अलग पार्ट्स में इसका सिलेबस डिवाइड है, उसमें जो आपका फंडामेंटल पॉलिटिक्स और जो आपके थॉट वाला पार्ट है, जिसमें आपका वेस्टर्न और इंडियन थॉट दोनों दिए हैं, पाश्चात्य विचारक और जो आपके भारतीय विचारक हैं उनके बारे में बात करेंगे। और इसके साथ-साथ आपके उसमें कुछ अवधारणाएँ हैं जिसको हम फंडामेंटल पॉलिटिक्स के अंतर्गत पढ़ते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, आपका जो बेसिक राजनीति विज्ञान है, बेसिक पॉलिटिक्स है, तो उसकी बात करते हैं। तो इसमें जो पहला टॉपिक है आपका वो है आपका राजनीतिक सिद्धांत, उसका अर्थ और उसके प्रकार, उसकी उपयोगिता और उसके बाद उसका उत्थान और पतन, इसके बारे में बात की गई है। तो उसके बारे में हम बात करेंगे और किस तरीके से आप अपनी स्टडी को आगे बढ़ाएँगे और आपकी स्ट्रेटेजी क्या रहेगी और किस तरीके से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, क्योंकि जो पूछने का तरीका है आप लोगों ने देखा होगा, इससे पहले जो एलटी का सिलेबस था उसमें से भी आपके कुछ पैटर्न उन्होंने चेंज कर रखा है। और अभी जो यूकेपीएससी के एग्ज़ाम हुए थे तो उसके अंतर्गत भी कुछ आपने उन्होंने आपका चेंजेज आपको देखने को मिले होंगे पैटर्न में। जब आपका पीसीएस का एग्ज़ाम हुआ था तो पीसीएस के एग्ज़ाम में कुछ उनका जो है लेंदी बना रखे हैं क्वेश्चन, तो हो सकता है आपका प्रश्न पत्र भी मेंस के लिए ऐसे ही बने। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है अगर आपकी तैयारी पूरी है। और तो अभी हमारे पास लंबा समय है, अभी पाँच छः महीने बाद ही आपका स्क्रीनिंग होगा, तो उससे पहले हमारी तैयारी इतनी पुख्ता होनी चाहिए कि जिससे हम क्या करें, उन प्रश्नों को बना सकें और वो क्वेश्चन जो है हमारे बन सकें हमसे। तो इसके लिए अभी से अगर हम तैयारी करेंगे तो हमें समय भी पर्याप्त रूप में मिलेगा और साथ-साथ में क्वेश्चनों की जो प्रकृति होगी, नेचर ऑफ क्वेश्चन क्या रहेगा, उसके बारे में भी हम क्या करेंगे, बात करेंगे। चलिए अब बात करते हैं आपका राजनीतिक सिद्धांत के बारे में। राजनीतिक सिद्धांत।
देखिए, राजनीतिक सिद्धांत क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। देखिए, राजनीतिक जो सिद्धांत है उसको जानने से पहले हम बात करते हैं कि जो सिद्धांत है, जो थ्योरी शब्द है इसमें, वो क्या इंडिकेट करता है, क्योंकि राजनीति जो है अपनी जगह सही है। राजनीति किसे कहते हैं? देखिए, राजनीति एक बड़ा व्यापक शब्द है, क्योंकि जब हम राजनीति की बात करते हैं तो राजनीति क्या है, अगर आप अलग-अलग कालखंडों में देखें, क्योंकि राजनीति की कोई एक परिभाषा नहीं है। राजनीति अगर आप यूनानी दृष्टि से देखें, प्राचीन अगर आप समय के हिसाब से देखें, तो वो कहते हैं कि भैया जो नगर राज्य थे उसके अंदर जो समस्याएँ थीं उन समस्याओं का समाधान ही क्या है, आपका राजनीति है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो अलग-अलग कालखंडों में इसकी अलग-अलग बातें की गई हैं, तो उसमें से कई सारी बातें हैं। जैसे मैंने कहा कि जो संघर्ष है समाज में, संघर्षों एवं समस्याओं के एवं समस्याओं के समाधान को राजनीति बोलते हैं या राजनीति कहा जाता है, राजनीति कहा जाता है। दूसरा, राजनीति जो है सत्ता प्राप्त करने का क्या है, माध्यम है। राजनीति सत्ता प्राप्त करने का माध्यम है या सत्ता प्राप्त करना है भी लिख सकते हैं। तीसरा, इसमें हम कह सकते हैं राजनीति नीति निर्माण एवं नीतियों के क्रियान्वयन से है। राजनीति क्रियान्वयन है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम देखेंगे तो आप और भी चीज़ें इसमें जोड़ सकते हैं, तो उन चीज़ों को मिलाकर आप उसको क्या बोलेंगे, राजनीति बोलेंगे। क्योंकि राजनीति आपके सिलेबस में है नहीं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि राजनीति आपका आ, क्या है करके। और इसमें एक और चीज़ आप लिख सकते हैं कि राजनीति का संबंध जो है शासन कला से है। राजनीति का संबंध शासन कला से है, शासन कला से है। ठीक है, राजनीति क्या है, क्योंकि इसमें राजनीति शब्द आया था इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि राजनीति एक व्यापक शब्द है। राजनीति को आप कह सकते हैं संघर्षों एवं समस्याओं के समाधान को राजनीति कहा जाता है और राजनीति का संबंध सत्ता प्राप्त करने से है। राजनीति का जो संबंध है नीति निर्माण और नीतियों के क्रियान्वयन से है कि उनका इम्प्लीमेंटेशन कैसे किया जाए। और लास्ट वन है राजनीति का संबंध जो है आपका शासन कला से है, यानी कि जो आर्ट है शासन करने से, तो वो उसका उसको हम क्या बोलते हैं, राजनीति कहते हैं कि शासन कैसे किया जाए। तो इन सबको मिलाकर ही क्या बोला जाता है, आपका राजनीति बोला जाता है। तो ये बेसिक चीज है, यह आपको आनी चाहिए। अब आपके उसमें है राजनीतिक सिद्धांत। अब सिद्धांत क्या होता है, जब हम पॉलिटिकल थ्योरी की बात करें तो पॉलिटिकल जो थ्योरी है, अब ये राजनीति आपको समझ में आ गया होगा, तो ये जो सिद्धांत है ये ये बताता है कि हम कोई भी कॉन्सेप्ट अगर राजनीति के अंतर्गत दिया गया है तो उसको समझने के लिए और उसको जानने के लिए, उसको पहचानने के लिए जिस आप मेथड का कहें या आप जो भी विधियां प्रयोग करते हैं तो उसको क्या बोला जाता है आपका राज, क्या बोला जाता है, राजनीतिक सिद्धांत। मैं दोबारा बता रहा हूं, कोई मान्यता है राजनीति विज्ञान के अंतर्गत, अगर उस मान्यता का आप व्यवस्थित रूप से अध्ययन करते हैं, उस विचार का, उस कॉन्सेप्ट का आप व्यवस्थित रूप से अध्ययन करते हैं तो उसको क्या बोला जाता है आपका राजनीतिक सिद्धांत तो बोला जाता है। और आप ये भी कह सकते हैं, जैसे आपका चश्मा होता है ना, आप चश्मे से पूरे संसार को, विश्व को क्या करते हैं, देखते हैं, तो ये राजनीतिक सिद्धांत भी वैसा ही चश्मा है जिसके द्वारा आप क्या देखते हैं, जो राजनीतिक आपका मान्यताएं हैं उन राजनीतिक मान्यताओं को आप क्या करते हैं, देखते हैं, पहचानते हैं, समझते हैं, व्यवस्थित रूप से अध्ययन करते हैं, तो उसको बोला जाता है राजनीतिक सिद्धांत। ठीक है, क्या कहा मैंने कि राजनीतिक सिद्धांत क्या है? राजनीतिक सिद्धांत आपका किसी भी मान्यता का, किसी भी राजनीतिक मान्यता का व्यवस्थित अध्ययन है। यह वह चश्मा है जो किसी भी राजनीतिक घटनाओं को देखने, समझने का क्या करता है, प्रयास करता है, तो उसको बोला जाता है आपका राजनीतिक सिद्धांत। अब एक प्रश्न जो है पिछले बार जो है असिस्टेंट प्रोफेसर के प्रश्न पत्र में एक प्रश्न पूछा गया था कि जो शब्द होते हैं इसके, जैसे ये शब्द जो है आपका थ्योरिया शब्द से लिया गया है, तो जो थ्योरी शब्द है पॉलिटिकल थ्योरी में, तो ये किस भाषा से लिया गया है, तो आपसे पूछा जा सकता है, तो आप लिखेंगे कि ये जो है आपका यूनानी भाषा का है। इसमें कंफ्यूजन नहीं करना है। तो यूनानी भाषा का एक शब्द है जिसको हम बोलते हैं थ्योरिया, तो थ्योरिया शब्द से क्या हुई है, इसकी उत्पत्ति हुई है, जिसका अर्थ होता है एक आपका मानसिक दृष्टिकोण किसी भी चीज को समझने का। तो हम इसको लिखते हैं कि इस शब्द की उत्पत्ति किसकी, पॉलिटिकल थ्योरी जो है राजनीतिक सिद्धांत की, इस शब्द की उत्पत्ति यूनानी, जिसको आप ग्रीक भाषा भी कहते हैं, यूनानी या इसको आप ग्रीक भाषा लिख सकते हैं, यूनानी ग्रीक भाषा के के थ्योरिया शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है जिसका अर्थ है मानसिक दृष्टिकोण। ठीक है, ये याद रखिएगा, जिसका अर्थ है मानसिक दृष्टिकोण है, जिसका अर्थ है मानसिक दृष्टिकोण। ठीक, शब्द से हुई है और जिसका अर्थ है आपका मानसिक दृष्टिकोण। अब हमने कहा कि अगर आप इसको अपने शब्दों में पिरोएं, अपने शब्दों में इसकी बात करें, तो आप लिख सकते हो कि जो राजनीतिक सिद्धांत है वो क्या करता है कि किसी भी मान्यता का व्यवस्थित अध्ययन है। किसी भी राजनीतिक मान्यता का व्यवस्थित अध्ययन क्या है आपका? राजनीतिक सिद्धांत है। राजनीतिक सिद्धांत है। ठीक है, किसी भी राजनीतिक मान्यता का व्यवस्थित अध्ययन क्या है? राजनीतिक सिद्धांत है। या ये भी कहें कि राजनीतिक सिद्धांत उस चश्मे की तरह है तरह है जो राजनीतिक घटनाओं को क्या करता है, देखने और समझने में, जो राजनीतिक घटनाओं को समझने, ठीक है, जो जो भी आपकी क्या होंगी, राजनीतिक घटनाएँ होंगी, उनको समझने और देखने का प्रयास करता है। ठीक है, तो जितने भी आपके कॉन्सेप्ट हैं राजनीति विज्ञान के अंतर्गत, अगर हम उनको समझते हैं और उनको देखते हैं और उनको समझ के हम उनके बारे में बात करते हैं कि ये ऐसा क्यों है, तो इसमें ये पक्ष होना चाहिए, तो एक तरह से उसका क्या है, अध्ययन करना है। तो वही है, किसी भी राजनीतिक मान्यता का व्यवस्थित अध्ययन जो है राजनीतिक सिद्धांत है। एक शब्द याद कर लेना कि ये ग्रीक भाषा और यूनानी भाषा से ऐसा प्रश्न पूछा गया है पहले, तो ये इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और इस बार का जो प्रश्न आएगा उसमें दो तीन चीजें मैंने कहा एक साथ जोड़ के आ सकती हैं। तो सबसे पहले जैसे एक इसमें जो है ये विकल्प आ सकता है कि इस शब्द की उत्पत्ति जो है यूनानी भाषा के ये इस शब्द से हुई है, थ्योरिया शब्द से हुई है। एक दूसरा आ सकता है किसी, इसका जो अर्थ है किसी भी राजनीतिक मान्यता का व्यवस्थित अध्ययन ही क्या है, राजनीतिक सिद्धांत है, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके आधार पर एक तीसरा विकल्प आपका इसमें और हो सकता है। तो इस प्रकार से तीन चार विकल्पों को जोड़ेंगे और इसमें जैसे एक गलत विकल्प जोड़ दिया कि इस शब्द की उत्पत्ति जो है आपके लैटिन भाषा के इस शब्द से हुई है, तो इसमें से आपसे पूछा जाएगा निम्नलिखित में से कौन से सही हैं, तो उसमें पूछ सकता है पहले दो सही हैं, पहले तीन सही हैं, या ए बी सी डी चारों सही हैं, या आपका बी सी डी लास्ट के तीन सही हैं। तो इस प्रकार का प्रश्न इसमें पूछा जा सकता है। तो इसको आप इस तरह से देख सकते हैं। ठीक है, तो ये याद रखना है कि इस शब्द की उत्पत्ति आपका ग्रीक भाषा के थ्योरिया शब्द से हुई है, ये याद रखना है आपका। और जिसका जो शाब्दिक अर्थ है वो है मानसिक दृष्टिकोण, कि आप राजनीतिक जो आपके क्या है मान्यताएँ हैं उनके बारे में आप क्या सोचते हैं। तो हमको राजनीतिक सिद्धांत यही बताता है कि हम इसके बारे में क्या सोच रखें। अब अब हम इसको जो है साइंस समझें, आप इसको क्या आप समझें, व्यवहारिक विज्ञान के रूप में इसका अध्ययन करें, तो अलग-अलग आपके क्या है विचार हो सकते हैं, क्योंकि आपका अपना सोचना है। तो हमारा जो राजनीतिक सिद्धांत है इसी बात की चर्चा करता है। जैसे आपका कहा स्वतंत्रता, आपसे कहा समानता, आपसे कहा न्याय, ठीक है, तो आपको टिपिकल नहीं बनाने हैं, ये बहुत सरल है। अब स्वतंत्रता क्या है, अब आप सोचेंगे स्वतंत्रता, आपको जनरलाइज करना है इस टॉपिक को। राजनीति विज्ञान बहुत सरल होती है। जैसे मैंने कहा स्वतंत्रता, तो स्वतंत्रता क्या है भाई, तो मैं जो चाहूँ, जो मैं कर सकता हूँ वो करूँ, तो उसको क्या बोलेंगे, स्वतंत्रता। अब जब हम उसको विषय के रूप में अध्ययन करते हैं तो उसमें अलग-अलग प्रकार की स्वतंत्रताएं आएंगी भाई, नकारात्मक आएगी, सकारात्मक आएगी, तो वो तो बात की बात है। लेकिन पहले हम जो है उसके बारे में, जैसे हमने शब्द लिया तो वो शब्द क्या है वो आपको पता होना चाहिए। तो ये आपको क्या बताएगा, आपका मानसिक दृष्टिकोण बताएगा आपको कि आप क्या सोच रहे हैं उसके बारे में। जैसे मैंने कहा समानता, आपसे एक शब्द है समानता है। अब समानता जो है वो तो अलग बात है कि हम उसके बारे में अलग-अलग विचारों धाराओं के बारे में अलग-अलग बात करेंगे तो वो अलग चीज़ है। लेकिन हम एक जनरल अगर आपसे कहेंगे कि समानता क्या है, तो समानता क्या है भैया, किसी के प्रति कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, समानता है, ठीक है। सब व्यक्ति एक समान तो नहीं हो सकते हैं, हम ये नहीं कहेंगे, हम ये कहेंगे कि किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव न हो, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक किसी भी प्रकार से सब व्यक्ति क्या है, बराबर है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, समानता बोलेंगे। तो यही तो समानता है। फिर उसके बाद क्या आएगा, फिर उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक होंगे उसमें अलग-अलग प्रकार के, जैसे आप क्या कहेंगे सोशल जस्टिस की बात आ जाएगी, सामाजिक न्याय की बात आ जाएगी उसमें, ठीक है। और फिर और सारी चीज़ें आ सकती हैं, किसी को विशेष आपको क्या दी जाती है, उनको विशेष सुविधा दी जाती है, वो अलग विषय है। लेकिन सब जनरल आपसे कहेंगे कि भैया समानता क्या है, समानता यह है सब बराबर, आपको सबको बराबरी का क्या हो, हक हो, सब बराबर हैं ऐसा नहीं है, क्योंकि क्या है सब बराबर हो भी नहीं सकते हैं। लेकिन जो आपका संवैधानिक दृष्टि है, जो उस देश का कानून है, तो उसके समक्ष सब क्या रहेंगे, आपके बराबर रहेंगे। तो उसका, उसको क्या कहेंगे, भेदभाव रहित, ठीक है, किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो, जाति, धर्म, लिंग और आपका किसी भी प्रकार से क्षेत्र, इसके आधार पर, धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं हो, समानता है। स्वतंत्रता क्या है, मुझे कुछ भी करने की आज़ादी है भाई, तो ये क्या है, स्वतंत्रता है। अब बाद में इसको जाके कह दिया जाता है भैया ये स्वतंत्रता तो आपको किसी, इसमें आपको तो किसी भी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लग रहा है, तो ये कैसी स्वतंत्रता है, ये नकारात्मक स्वतंत्रता हो जाती है फिर, ठीक है। तो ये फिर अलग विषय है, लेकिन शुरुआत में हम उसके बारे में कैसा दृष्टिकोण बना रहे हैं, ये है आपका राजनीतिक सिद्धांत, ठीक, कि आपकी मानसिक स्थिति, आपका मानसिक दृष्टिकोण उसके लिए क्या सोचता है, तो उसी को हम किसी भी राजनीतिक मान्यता का व्यवस्थित अध्ययन जो है उसको क्या कहते हैं, आपका राजनीतिक सिद्धांत, तो उसको क्या किया जाता है, कहा जाता है। आप इसको थोड़ा और आगे बढ़ा देंगे कि राजनीतिक सिद्धांत उस चश्मे की तरह है जो आप देख रहे हैं, उसको समझ रहे हैं, उसके बारे में क्या होना चाहिए। जैसे मैंने आपको दो चीज़ें बताई, स्वतंत्रता बताया, समानता बताया, आगे जाके हम इसको क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो इसके बारे में हम इसी प्रकार की बात कर सकते हैं कि स्वतंत्रता क्या है, तो जनरल में भैया यही है, ठीक, कि हम हमारा, हमको जो करने की क्या है स्वतंत्रता है, यानी कि हम कुछ भी कर सकें, हम कहीं भी जा सकें, कहीं भी आवागमन कर सकें, कहीं भी रह सकें, तो ये स्वतंत्रता है। बट जनरल होती यही है स्वतंत्रता। अगर आप स्वतंत्रता के अंदर पढ़ेंगे, अब उसमें अलग-अलग दृष्टिकोण आ जाते हैं तो वो अलग चीज़ है, लेकिन जो मेरा चश्मा है, जो मैं देख रहा हूँ, समझ रहा हूँ, तो वही क्या है आपका राजनीतिक सिद्धांत है, ठीक है। अब इसमें एक लियो स्ट्रॉस जो है उनकी एक परिभाषा है, कई बार परिभाषाएं पूछी जाती हैं आपके उसमें, और पिछली बार पूछी गई थी। तो जो ये कहते हैं, वो कहते हैं कि जो राजनीतिक सिद्धांत है, राजनीतिक मामलों के स्वरूप के को जानने का एक क्या है, सच्चा प्रयास है। तो मैं लिख देता हूं आपका लियो स्ट्रॉस की एक परिभाषा है, तो उसके बारे में बात करेंगे। लियो स्ट्रॉस।
तो लियो स्ट्रॉस कहते हैं कि आपका राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक मामलों के मामलों के को जानने का सच्चा प्रयास। ठीक है, तो ये लियो स्ट्रॉस की एक इसमें क्या है, परिभाषा है कि राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक मामलों को जानने का एक सच्चा प्रयास है। वही बात हम बार बार कह रहे हैं कि भैया क्या है ये, किस प्रकार का है, ये जो विचार दिया गया है, जो ये कॉन्सेप्ट है, इसको जानने का प्रयास ही क्या है आपका, वो राजनीतिक सिद्धांत है। अब इसकी विशेषताओं के बारे में बात करेंगे, राजनीतिक सिद्धांतों की विशेषताएं जो वही हमने ऊपर कही हैं, वही इसकी क्या है, विशेषताएं हैं कि राजनीतिक सिद्धांत एक क्या है, व्यवस्थित चिंतन है। राजनीतिक सिद्धांत एक व्यवस्थित चिंतन है। राजनीतिक सिद्धांत एक व्यवस्थित चिंतन है। दूसरा आप इसको कह सकते हैं कि जो राजनीति विज्ञान है वो समाज में जो प्रचलित आपके विश्वास होते हैं, मान्यताएं होती हैं, उनका परीक्षण भी करता है। राजनीतिक सिद्धांत सिद्धांत जीवन से जुड़ी मान्यताओं एवं विश्वासों की जांच करता है। क्योंकि जो राजनीति विज्ञान है वो एक व्यवहारिक विज्ञान भी है, तो वह देखता है कि क्या जीवन से जुड़ी जो मान्यताएं और विश्वास हैं इस पर यह खरा उतरता है या नहीं उतरता है आपका, इसकी जांच भी कौन करता है, आपका राजनीतिक सिद्धांत करता है। इसके अलावा राजनीतिक सिद्धांत राजनीतिक अवधारणाओं को स्पष्ट करता है, को स्पष्ट करता है। कहने का मतलब है, जैसे आपने प्लेटो का कोई सिद्धांत तो पढ़ा, आपने उनका आदर्श राज्य पढ़ा, तो उसको, उसकी जांच भी करता है ये, उसको बताता है कि भैया ये राजनीतिक सिद्धांत जो भी अवधारणाएं दी गई हैं, जो भी कॉन्सेप्ट दिया है उसके बारे में बताया गया, बताया जाएगा। जैसे आपको जो है कोई न्याय का, जैसे अरस्तु का आपने वितरणात्मक न्याय पढ़ा या उसका समान, समानुपातिक न्याय पढ़ा, ठीक है, या जॉन रॉल्स का आपने न्याय का सिद्धांत पढ़ा, तो उस कॉन्सेप्ट का, उस अवधारणा का जो है क्या करता है, को स्पष्ट करता है कि ये क्या है। अगर उन्होंने, हमने आदर्श राज्य पढ़ा है प्लेटो का, तो वो आदर्श राज्य हमें बताता है कि आपका ये क्या है, ये आदर्श राज्य में क्या-क्या चीजें हैं, उसका अर्थ स्पष्ट करके आपको देगा। तो वो राजनीतिक सिद्धांत का एक काम ये भी है कि वो अवधारणाओं को क्या करता है, स्पष्ट करता है, ठीक है। और इसके अलावा जो भी अवधारणाएं हैं उसके सामान्य निष्कर्ष भी प्रस्तुत करता है, जिससे वो क्या हो, आपका इंप्लीमेंटेशन हो सके, उसका, उसको लागू किया जा सके, तो उसका सामान्य निष्कर्ष भी राजनीतिक सिद्धांत क्या करता है, आपका प्रस्तुत करता है। चौथा है कि राजनीतिक सिद्धांत सामान्य निष्कर्ष प्रस्तुत करता है, जिससे वह आसान हो सके, लोगों के समझ में आ सके, प्रस्तुत करता है। क्योंकि लोगों के समझ में भी आना चाहिए ना कि जो सिद्धांत दिया गया है किसकी किसी की, किसी के द्वारा, कि उसको, उसका सामान्य निष्कर्ष हमें जब पता नहीं चलेगा कि ये किस कॉन्सेप्ट में क्या है या इसका कहने का तात्पर्य क्या है, ये क्यों कहा गया है, अगर तो उस कॉन्सेप्ट का हम, हम उसको समझ नहीं पाएंगे जब तक हम उसको सामान्य निष्कर्ष में उसका क्या है नहीं पहुंच पाएंगे, ठीक है। तो ये हैं आपकी राजनीतिक सिद्धांत की विशेषताएं। तो राजनीतिक सिद्धांत आपको समझ में आया होगा कि राजनीतिक सिद्धांत क्या है और राजनीतिक सिद्धांत की जो विशेषताएं हैं वो क्या-क्या हैं। अब बात करते हैं कि भैया जो राजनीतिक सिद्धांत हैं उनके बारे में अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग, अ, चीज़ें कही हैं। तो इसकी जो विशेषताएं हैं, एक तो हमने सामान्य विशेषताएं लिखी। अब इसका जो है दो दृष्टिकोण आपके सामने आते हैं, एक परंपरागत दृष्टिकोण, एक आता है आपका आधुनिक दृष्टिकोण। तो दोनों दृष्टिकोणों के बारे में बात करते हैं, और हालांकि वो दृष्टिकोण जो है आपके अलग-अलग हैं, तो मैं एक ही एक ही साथ उनको कंपेयर करके बताता हूं, क्योंकि जो आपका परंपरागत दृष्टिकोण था, परंपरागत दृष्टिकोण ये देखा जाता है आपका, अगर आप राजनीति विज्ञान को पढ़ेंगे तो राजनीति विज्ञान को हम तीन भागों में बांटते हैं जनरली। एक जो हमारा क्या है, परंपरागत, या इसको हम प्राचीन भी कह सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद आपका आता है इसमें मध्यकाल, और इसके बाद आता है इसमें आधुनिक काल, जिसको समकालीन भी कह सकते हैं आप, आधुनिक काल, ठीक है। अब जो ये प्राचीन अवधारणा है, ठीक, इसको हम जो है लगभग लगभग आपका कब मानते हैं, जब हम जो आपका प्लेटो, अरस्तु, सुकरात और भारत में अगर आप देखेंगे तो कौटिल्य, मनु, महाभारत, तो इन सारी चीज़ों का अध्ययन हम ये परंपरागत इसमें करते हैं। दूसरा जो काल आता है, ठीक है, वो काल आता है आपका जिसको आप क्या कहते हैं, अंधकार का युग भी कहते हैं। आपके उस सिलेबस में है नहीं ये, इसमें दो तलवारों का सिद्धांत चलता था आपका, और इसमें इसको क्या बोला जाता है आपका, अंधकार का युग, अंधकार का युग। क्योंकि इसमें क्या रहता था, इसमें आपका चर्च और जो राज्य है उसकी लड़ाई रहती थी, चर्च और राज्य इसमें लड़ते रहते थे, तो इसमें जो है अंधकार का युग कहते हैं इसमें, इसको बोलते हैं दो तलवारों का सिद्धांत, दो तलवारों का सिद्धांत, ये भी रहता था इसमें, ठीक है। फिर ये इस, इस, इस पूरे युग को बोलते हैं आपका अंधकार का युग, क्योंकि इसमें जो है बहुत ज़्यादा राजनीतिक चिंतन की या राजनीतिक विचारधारा की बहुत ज़्यादा प्रगति नहीं हुई। और जब आपका प्राचीन समय में देखेंगे तो आप इसमें आप क्या आते हैं, सुकरात, प्लेटो, ठीक है, अरस्तु। इसके अलावा अगर आप भारतीय संदर्भ में देखेंगे आपके सिलेबस में है, प्लेटो भी है, अरस्तु भी हैं, ठीक। इसके अलावा अगर आप भारतीय कॉन्सेप्ट में देखें या भारतीय संदर्भ में देखें तो इसमें आपके मनु है, प्लेटो, मनु है और कौटिल्य, मनु है, कौटिल्य है, और महाभारत का भी कुछ पार्ट आता है इसमें, जैसे शांति पर्व वाला ये वाला पार्ट आता है, तो आप इसको इसमें देख सकते हैं। फिर इसमें क्या होता है, जब इस प्रकार का युग आता है तो इसमें भी जो है अब आधुनिक काल का समय आता है फिर, ठीक है। तो जब आधुनिक काल का समय आता है तो यहाँ पर एक व्यक्ति है जिसका नाम है आपका मैकियावली, ये भी आपका सिलेबस का पार्ट है, मैकियावली। तो ये मैकियावली का जन्म होता है यहाँ पर, और मैकियावली को आपका आधुनिक युग का शिशु कहा जाता है या पुनर्जागरण काल का शिशु इसको कहा जाता है, ठीक है। इसने जो बुक्स लिखी हैं, प्रिंस है, डिस्कोर्सेज है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। लेकिन यहाँ से जो है आधुनिक काल आपका क्या होता है, शुरू होता है। तो ये ये वाले इसमें जैसे बहुत सारे इसमें बड़े बड़े विचारक हुए, जैसे आपका बोंदा आता है, मैकियावली आता है, जैसे जो स्टेट शब्द है, सबसे पहले जो है इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था। तो कई सारी चीज़ें ऐसी थी, क्योंकि जो है राजनीति और धर्म और राजनीति की लड़ाई थी, इसको इसको इसने ख़त्म किया यहाँ पर और मैकियावली का कॉन्सेप्ट आया तो इसको आधुनिक युग का क्या कहते हैं, शिशु कहते हैं। तो यहाँ पर हम बहुत सारे विचारों को पढ़ते हैं, लॉक पढ़ते हैं, हॉब्स पढ़ते हैं, रूसो को हम पढ़ते हैं, तो बहुत बड़े बड़े विचारक हैं, तो उन विचारकों को हम यहाँ पर पढ़ते हैं। तो मैकियावली को तो ये तीन भागों में इसको हम जनरली आपका बांटते हैं, ठीक है। तो पूरे राजनीति विज्ञान को पढ़ा ही ऐसा जाता है, तो प्राचीन वालों को एक साथ, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट जो है थोड़ा सा मिलता है। इसके इस, इसके अलावा जो ये आधुनिक युग का है, ये मध्यकाल है, मध्यकाल को हम एक साथ देख लेते हैं। जैसे आपके सिलेबस में है नहीं, सिसरो है, इसमें पेडुआ है, वो आपका सिलेबस का पार्ट है नहीं, तो इसलिए हम इसमें ज़्यादा चर्चा करेंगे नहीं। इसके बाद हम आधुनिक काल में आते हैं, इसमें से बहुत सारी चीज़ें आपके सिलेबस में हैं, तो उनको हम पढ़ेंगे। जैसे उसमें बेंथम आ जाते हैं, उपयोगितावादी आ जाते हैं, समझौतावादी आ जाते हैं, सोशल कॉन्ट्रैक्ट वाले, ठीक। तो उनके बारे में हम आधुनिक काल में इसमें पढ़ते हैं, ठीक है। तो राजनीतिक सिद्धांत हमने पढ़ा, तो राजनीतिक सिद्धांत को भी हम क्या करते हैं, दो भागों में बांटते हैं। एक परंपरागत में बांटते हैं, एक हम बांटते हैं उसमें जो उसका आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत है, एक परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत है और एक फिर समकालीन राजनीतिक सिद्धांत है। तो उसको हम इस तरह से उसकी क्या करते हैं, बात करते हैं। तो ये समझ में आ गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जो राजनीतिक सिद्धांत है। मैं एक ही साथ लिख देता हूं दोनों को, तो एक आपका एक जगह लिख देता हूं जो जिसको हम क्या बोलते हैं आपका परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत बोलते हैं, एक को बोलते हैं आपका जिसको हम बोलते हैं आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत। और दूसरा हम बोलते हैं आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत, क्योंकि दोनों का एक साथ लिखने से आपको क्या होगा, ये दोनों एक इकट्ठा ही आपको क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत, ठीक है। देखिए जो परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत है, जनरली ये मूल्यों पर जोर देता था, और ये जो परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत का जो समय काल माना जाता है, इसको आप मान सकते हो द्वितीय विश्व युद्ध के समय से, ठीक है। तो इसमें मैं लिख भी देता हूं कि आपका जो परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत है, तो इसको आप मान सकते हो, मैं जो अभी लिख रहा था, सुकरात के समय से लगभग आपका जो द्वितीय विश्व युद्ध का समय आता है, द्वितीय विश्व युद्ध, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध आपका 1939 से 1945 तक आपका चला। तो ये द्वितीय विश्व युद्ध का जो काल है, यहाँ तक आपका क्या कहते हैं, ये जो आपका परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत यहाँ तक लागू हुए। इसके बाद आप क्या आते हैं, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत, और जो क्या होता है द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या होता है आपका शुरू होता है।
ठीक है, इसके बाद का जो कालखंड है ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या होता है आपका शुरू होता है। तो एक तो आपका परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत और एक आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत। एक्चुअली जो परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत है, क्योंकि प्राचीन समय में आदर्शात्मक बातें चलती थी, आदर्शवाद जिसको बोला जाता है, नैतिक चीजों पर जोर ये लोग देते थे, मूल्यों पर जोर देते थे। तो जैसे जैसे आपका समय आगे बढ़ा तो हम किसकी ओर बढ़े, साइंस की ओर बढ़े। तो साइंस की ओर अगर हम जाएंगे तो वहां पर क्या होगा, विज्ञान पर बल दिया जाएगा, अनुभव पर बल दिया जाएगा, फैक्ट पर जोर दिया जाएगा, तो उसको सब हम क्या बोलते हैं, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत। अब आपका प्रश्न क्या बनेगा इसमें, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत की है, और दूसरा इसमें साथ में जो है एक विकल्प जो है आपका क्या कर दिया जाएगा, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत से एक विकल्प उसमें लगा दिया जाएगा और आपसे से पूछा जाएगा निम्नलिखित में से कौन आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत की क्या है विशेषता है और कौन परंपरागत राजनीतिक जो आपका राजनीतिक सिद्धांत है उसकी विशेषता है। और हमने जब बात की इसकी तो दो भागों में, एक जनरल में आपको विशेषता बता देता हूं जिससे इसको आपको बहुत सरल हो जाएगा ये, क्योंकि कठिन बनाना नहीं है, समझना है चीज़ों को, इसमें बहुत ज़्यादा आपके फैक्ट है नहीं, तो इसलिए जो है आपको ऐसे ही याद हो जाएगा। एक तरीके से आप ये कह सकते हैं जो आपका साइंस से रिलेटेड होगा वो सब किसमें आ जाएगा, आपका आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत में आ जाएगा। जैसे आपका जो विज्ञान है, विज्ञान क्या करता है, विज्ञान आपके फैक्ट पर जोर देता है, विज्ञान आपको ये मानता है कि भैया सत्य और असत्य, और हम कुछ नहीं मानते हैं, अगर सही है तो प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा। तो इसमें क्या आ जाएगा, आपका अनुभव आ जाएगा, वैज्ञानिकता आ जाएगी, फैक्ट पर आधारित आ जाएगा, व्यवहारिक ज्ञान आ जाएगा, ठीक है, यानी कि क्वांटिटी आपको मेजरमेंट जिसका हम कर सकते हैं वो वो चीज़ आ जाएगी। आप क्या रखेंगे, मूल्य परक शिक्षा नहीं रखेंगे। तो कहने का मतलब है जो आदर्शात्मक है, अच्छी बातें हैं, मूल्य परंपराओं से संबंधित हैं, वो कोई भी चीज़ें इसमें नहीं आएंगी। और इसमें क्या आ जाएगा, क्योंकि हम विज्ञान में क्या करते हैं, छोटे छोटे भागों में करते हैं, तो ये सारी जो साइंटिफिक आपका अप्रोच है वो कहाँ आ जाता है, आधुनिक में आ जाता है। और परंपरागत में क्या आ जाता है आपका, परंपरागत में आता है जैसे मूल्य पर आधारित आएगा, कल्पना हो, होगी इसमें, आदर्शात्मक होगी। देखिए आदर्शात्मक जो बातें होती हैं, आदर्शवाद आपने पढ़ा होगा, तो आदर्शवाद क्या है, वो ये बात कहता है कि जो अच्छी चीज़ें हैं जिनको क्या किया जाता है, जो आपके क्या होंगी, मूल्य से संबंधित होंगी। अब ऐसी बातें जैसे हमने कहा कि भाई हम जो है कभी भी क्या नहीं करेंगे, चोरी नहीं करेंगे, या हम कभी झूठ नहीं बोलते हैं, तो एक बिंदु है कि आपका एक फैक्ट है तो उसको आप बता सकते हैं। तो इस तरह की बातें जो आपकी प्लेटो के आपके दर्शन में देखने को मिलेंगी, आपके हीगल के दर्शन में देखने को मिलेंगी। कई लोग हैं जो आदर्शात्मक बातें कहती हैं, तो जो बहुत उच्च स्तर की बातें होती हैं, ठीक है, तो वो कहते हैं कि ये कल्पनावादी हैं। जैसे आप प्लेटो और अरस्तु को पढ़ेंगे तो प्लेटो आपका क्यों है आदर्शवादी है और अरस्तु क्या है यथार्थवादी है। तो वो कहता है कि जो इन्होंने जो लिखा है ये एक तरह से क्या है आपका कल्पनावादी ज़्यादा है, आदर्शात्मक है, अच्छी बातें हैं तो सामान्यतः संभव नहीं है करके, तो इस तरह की बातें उसमें कही जाती हैं। तो ये सारी बातें आपकी परंपरागत में आएंगी और आधुनिक में क्या आएंगी, थोड़ा साइंटिफिक अप्रोच हो जाता है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण इसमें देखने को मिलता है, तो हम उसको क्या बोलते हैं, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत। तो एक एक करके हमें बात करता हूं। तो ये क्या करते हैं, आपके मूल्यों पर जोर देते हैं। मूल्य क्या होते हैं, मूल्यों पर जोर दिया जाता है। अब मूल्य क्या होते हैं, मूल्य होते हैं आपकी जो आपकी अच्छी बातें हैं। अगर समाज में जो अच्छी बातें हैं वो सामाजिक मूल्य, जो प्रशासन में अच्छे बातें हैं, ईमानदारी, कर्तव्यनिष्ठता, भ्रष्टाचार मुक्त, ये सारी चीज़ें क्या आ जाएंगी, अच्छी बातें हैं भाई प्रशासन के, तो ये प्रशासनिक मूल्य हो गए। जो धर्म में अच्छी बातें हैं वो धार्मिक मूल्य हो गए। तो जहां पर भी आप पढ़ेंगे तो अच्छी चीज़ें होती हैं, उनको क्या बोला जाता है, मूल्य बोला जाता है, ठीक है। इसको गुड भी बोल सकते हैं आप अच्छी चीज़ों को, या इसको आप क्या बोल सकते हैं, नैतिक बातें भी बोल सकते हैं। इसमें इसको क्या बोला जा सकता है, इसको बोला जा सकता है आपकी जो क्या है नैतिक है, और जो क्या है आपके शुभ, जिसको आप गुड भी बोल सकते हैं, या इसको आप क्या बोल सकते हैं, गुड। तो ऐसी जो विचारधारा है वो परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत से क्या करती है, बिलोंग करती है, जो मूल्यों पर क्या देती है, जोर देती है, और सही और गलत ये भी आप इसमें लिख सकते हैं, सही, ठीक है। तो इन बातों पर इसमें जोर दिया जाता है जो आपका परंपरागत राजनीतिक क्या है, सिद्धांत है। और जो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत है वो इसको नहीं मानता है, वो केवल एक बात पर जोर देता है, जो क्या है आपका फैक्ट, तथ्य, तथ्य, तथ्यों पर जोर दिया जाता है इसमें। ये एक ही चीज मानते हैं, सत्य या असत्य। कोई चीज या तो सही होगी या तो क्या होगी, गलत होगी, सत्य और असत्य। इसी कसौटी पर आप इसको कसते हैं और सत्य असत्य की क्या की जाती है, बात की जाती है केवल फैक्ट पर, क्योंकि साइंस क्या मांगता है भैया, साइंस मांगता है प्रूफ, फैक्ट, तथ्य। तो वो सब चीज़ें इसमें क्या है देखने को मिलती हैं। दूसरा है इसमें जो आपका परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत है, ये कल्पनावादी है, यानी कि इसमें कल्पनात्मक इसको आप कह सकते हैं। एक तो कल्पनात्मक है और दूसरा ये क्या है आपका आदर्शात्मक तथा आदर्शात्मक।
ठीक है, कल्पनात्मक तथा आदर्शात्मक है। और जब हम क्या करेंगे, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत की बात करेंगे तो ये क्या आएगा आपका, व्यवहारिक एवं वैज्ञानिक। व्यवहारिक एवं वैज्ञानिक की बात किसमें की जाएगी, आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत में की जाएगी कि ये क्या है आपका, व्यवहारिक है और वैज्ञानिक है। ये क्या करेगा, कल्पनात्मक और आदर्शात्मक बातें की जाएंगी जो उच्च स्तर की तो हो सकती हैं लेकिन इन, इनके अनुसार नहीं हो सकती हैं। इसमें क्या आएगा, परिवर्तन देखने को मिलेगा। ये व्यवहारिक एवं क्या है आपके वैज्ञानिक हैं और ये कल्पनात्मक तथा कैसे हैं आपके आदर्शात्मक हैं। इसके अलावा इसमें जो है नैतिकता पर बोझ दिया जाएगा और या मूल्यों पर जोर दिया जाएगा। इसमें ये क्या होंगे, मूल्यों से मुक्त होंगे। ठीक है, इसको आप ये भी कह सकते हैं। तीसरा, ये आपका मूल्य, मूल्य, मूल्य सहित भी कह सकते हैं इसमें, इसको ऐसा लिख सकते हैं आप, मूल्य सहित, ये मूल्य रहित, मूल्य सहित, और ये क्या हो गया आपका मूल्य रहित। इसमें मूल्यों की बात नहीं की जाएगी, तो मूल्य रहित है आपका। आधुनिक जो राजनीतिक सिद्धांत हैं वो क्या है आपके, मूल्य रहित हैं। ये आपके समिष्टिवादी हैं और ये व्यष्टिवादी। समिष्टि का मतलब है समग्र भी कहते हैं इसको, समग्र, जिसको क्या है एक साथ सबको। और व्यष्टि का मतलब है कि आपका क्या करेंगे, व्यष्टि का मतलब है कि आप उसको अलग-अलग माइक्रो लेवल पर जा, जाके क्या करेंगे, उसका अध्ययन करेंगे, अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग पार्ट को लेके उसको क्या करेंगे। तो इसका दृष्टिकोण जो है आपका व्यष्टिवादी है और इसका क्या है आपका समिष्टिवादी है। इसके अलावा ये क्या है आपका गुणात्मक और ये है आपका परिमाणात्मक, या इसको क्या कह सकते हैं, मात्रात्मक भी कह सकते हैं आप, क्योंकि साइंस है, ठीक है, मात्रा पे बात करते हैं, ये गुणों पे बात नहीं करते हैं। जो आपका आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत है वो उसमें क्या करता है, क्वांटिटी मैटर करती है, और इसमें क्या करती है, क्वालिटी मैटर करती है, यानी कि ये क्वालिटेटिव है और ये कैसा है आपका, इस प्रकार का है। ठीक, ये प्रयोजन मूलक है और ये क्या है आपका प्रक्रिया मूलक है।
प्रयोजन मूलक, और ये है आपका प्रक्रिया मूलक। ठीक है, ये प्रक्रिया पे आ, क्या करता है आपका, बिलीव करता है, जबकि ये उद्देश्यों पर, यानी ये कहेंगे इसका प्रयोजन क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, इसका लक्ष्य क्या है, तो इसके ऊपर बात करता है। तो ये प्रयोजन मूलक है और ये क्या है आपका प्रक्रिया मूलक है। इसका आधार क्या है, दार्शनिक है, दार्शनिक आधार है। ठीक है, इसका आधार क्या है, वैज्ञानिक आधार है, विज्ञान है, वैज्ञानिक आधार। ठीक, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो ये जो हम बात कर रहे हैं ये थोड़ा-थोड़ा आपका आदर्शात्मक है, उच्च विचार है, नैतिक बातें हैं, अच्छी बातें हैं, मूल्यों के साथ हैं, और ये जो है विज्ञानवादी हैं, व्यवहारवादी हैं, और ये तथ्यों पर बात करते हैं, और ये जो है विज्ञान पर बात करते हैं, इनको ये रिजल्ट ओरिएंटेड है। ठीक है, यानी कि इनको प्रक्रिया पे विश्वास है, ये गुणात्मक है, ये मात्रात्मक है। तो इसको आप क्या कह सकते हैं, आपका ये आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत, और ये क्या है आपका परंपरावादी राजनीतिक सिद्धांत। इसके अलावा आप इसमें एक और चीज़ जोड़ सकते हैं, जैसे ये क्या करते हैं कि जो आप, हमारा गौरवशाली अतीत है उसकी बात करते हैं, जबकि जो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत है वो क्या कहता है कि जो मानव व्यवहार है, वर्तमान में जो चीज़ें हैं वही क्या है, सत्य है। ये करते हैं आपका गौरवशाली अतीत की बात, गौरवशाली परंपरा लिख सकते हैं, परंपरा की बात करते हैं, और ये करते हैं जो व्यवहार में है, जो व्यवहार में जो हम क्या कर रहे हैं, अनुभव कर रहे हैं, यानी कि जो मानव है व्यवहार में क्या कह रहा है, तो उसकी बात करते हैं, मानव व्यवहार की बात करते हैं। ठीक है, कि मानव व्यवहार कैसा है, वर्तमान में वो कैसा कर रहा है, उसकी बात करते हैं, क्योंकि ये गौरवशाली परंपरा, इसमें क्या आ जाएंगे, अगर जैसे कोई महान विभूतियां हुई हैं तो उनकी बात इसमें की जाएगी, या कोई आपका महान प्रसंग है या ग्रंथ है, जैसे कोई ग्रंथ है उसकी बात की जाएगी इसमें, या इसमें क्या किया जाएगा, कोई विभूति हुई है पहले, कोई महान व्यक्तित्व हुआ है उसके बारे में बात, बात कर की जाएगी, कोई व्यक्ति विशेष है उसकी बात इसमें की जाएगी।
लेकिन जो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत है, इस किसी की बात नहीं करते हैं। वो कहते हैं जो वर्तमान समय में वही है, क्योंकि साइंटिफिक अप्रोच है तो वो इन्हीं बातों को क्या किया जाएगा, इसमें कहा जाएगा। ठीक है? तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें, जिसके बाद आपको समझ में आ गया होगा कि परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत क्या है और जो है आपका आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत आपका क्या है कर ठीक है? तो कोई प्रश्न है तो प्रश्न आप पूछ सकते हैं। बाकी आपकी टेस्ट सीरीज़ भी रहेंगी इसमें और साथ साथ में आप जुड़िए। आशा है आपको समझ में आया होगा राजनीतिक सिद्धांत। बहुत सरल होता है राजनीति विज्ञान। आपको क्या करना है, एक बेसिक कॉन्सेप्ट उसके बारे में बनाना है। बाकी क्या है, बहुत देखिए चीज़ें क्या होती हैं वो तो बाद में जुड़ती हैं उसमें, उसके फैक्ट बाद में जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जब हम राजनीतिक सिद्धांत पढ़ते हैं तो ये है क्या। तो बड़ी अच्छी बात है भैया, किसी के बारे में हमें जानने का अगर प्रयास कर रहे हैं तो वो क्या है, जितने भी आपके राजनीतिक आपके क्या हैं विचार हैं, राजनीतिक आपके आपके जितने भी आपके फैक्ट हैं, राजनीतिक आपकी मान्यताएँ हैं, उसको जांचने परखने का तरीका क्या है, राजनीतिक सिद्धांत है। ये है क्या, सबसे बड़ी चीज। जैसे ये पेन है, ये पेन है क्या, ठीक है। तो ऐसी राजनीतिक विज्ञान में भी कई सारी अवधारणाएँ हैं, उस अवधारणाओं को जानने का प्रयास क्या है, राजनीतिक सिद्धांत है। अब दो तरीके से हम इसको जानते हैं, एक परंपरागत रूप से, एक आधुनिक रूप से। भाई परंपरागत रूप से हम इस तरह से देखेंगे और आधुनिक रूप से हम क्या करेंगे, इस तरह से देखेंगे। ठीक है, तो आपको आशा है समझ में आया होगा। और हमारे जो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों बैचेज जो है शुरू हो चुके हैं, आप उनसे जुड़ सकते हैं। और जो भी आपकी समस्या है वो हमारी लाइव क्लासेज रहती हैं, आप वहाँ पे आके लाइव क्लासेज में ऑनलाइन मोड पे हमसे मिल सकते हैं। बाकी जो है आपका जो ऑफलाइन मोड है, ऑफलाइन मोड में भी हमारे वहाँ क्लासेस संचालित हो रही हैं, आप यहाँ आके ऑफलाइन मोड में भी एडमिशन ले सकते हैं, ऑफलाइन मोड में भी ले सकते हैं। और चलिए मिलते हैं आप नेक्स्ट सेशन में और नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।